नमस्ते दोस्तों, इस PVJ. तो आज के इस वीडियो में डिटेल कंपैरिजन करने वाले हैं हम ampere का Primus electric scooter और ola का S1 electric scooter. दोनों बहुत ही ज़बरदस्त electric scooter है और ये कंपैरिजन बहुत सारे लोग चाहते थे, बट कुछ लोगों ने कमेंट किया है, जैसे कि शेयर मास्टर नाम का कोई है, उन्होंने बोला है Ampere Primus versus Ola S1 compare कीजिए सर। आपने बोला, हमने कर दिया। और दूसरे एक सर है चंद्रकांत साहू, उन्होंने बोला है आपका मैं बहुत बड़ा फैन हूं। अरे thank you so much sir, क्योंकि आप जिस तरह से एक्सप्लेन करते हो यही कोई नहीं जाने, बहुत भला बड़ी बड़ी बातें कही मेरे बारे में। Thank you so much for your love and support sir. उन्होंने बोला है Ola S1 versus Ampere Primus से किसी एक को लेना चाहता हूं तो कौन सा अच्छा होगा, थोड़ा इसके ऊपर वीडियो बनाई है। तो गाइज ये वीडियो रहेगा detail comparison about Ampere Primus electric scooter and Ola S1 electric scooter. Video end तक जरूर देखिएगा। अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकॉन भी दबा दीजिएगा ताकि आपको ऐसे अपडेट्स मिलते रहे। तो चलिए गाइज वीडियो को शुरुआत करते हैं। यस दोस्तों, तो हमारे सामने है डिटेल कंपैरिजन। आपको पता है मैं जब कंपैरिजन करता हूं बहुत सारे पैरामीटर्स कंसीडर करता हूं, जैसे बैटरी हो गया, मोटर हो गया, range, top speed, acceleration, gradeability, curve weight, boot space and ex showroom price. तो इसमें मैं आज बहुत ही खुश हूं क्योंकि ampere ने एलएफपी बैटरी के साथ electric scooter लाया है और ola जो है वो एनएमसी या एनसीए केमिस्ट्री के साथ बैटरी लाता है। तो यहां पे ampere ने ऑलरेडी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और IAS 156 स्टैंडर्ड अडॉप्ट करना चालू कर दिया है और उसके अनुसार वो एलएफपी पे शिफ्ट हो गए। Guys LFP is lithium ferrophosphate और इसमें आपको 1500 से 2000 साइकिल्स मिल जाते हैं। मैं आपको इस वीडियो के अंत में एक्चुअल वेबसाइट दिखाने वाला हूं ampere Primus का। मुझे एक पीडीएफ भी मिल चुका है जिसमें डिटेल डाला है ampere Primus के बारे में। वो वीडियो का लिंक मैं चैट सेक्शन में या नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। और जो ola electric scooter जो बैटरी यूज करता है एनएमसी या एनसीए, उसमें लगभग आपको मिल जाते हैं, जब मैं टेक्नोलॉजी की बात कर रहा हूं तो 800 से 1000 साइकिल मिल जाते हैं। अभी जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का फेम 2 पोर्टल है उसमें ola ने 2000 साइकिल मेंशन किए है उनके लाइफ के। I don't know how they have mentioned it, but if they are using NMC or NCA, as per research, it is found कि उसमें 800 से 1000 साइकिल मिल जाते हैं। तो Ola S1 और Ampere Primus दोनों में सेम बैटरी कैपेसिटी आपको दिखेगा। 3 किलोवाट आवर का बैटरी पैक दोनों में आपको मिल जाता है। क्या आपको पता नहीं है किलोवाट आवर क्या होता है? मैं जल्दी से आपको एक्सप्लेन कर देता हूं। Let me erase all this. So kilowatt hour ये यूनिट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है, unit of electricity, electrical energy का यूनिट है किलोवाट आवर। एक यूनिट जब कंज्यूम होता है आपके घर में तो एक किलोवाट आवर एनर्जी कंज्यूम हो चुकी है। फॉर एग्जाम्पल 10 वैट का बल्ब आपने 100 घंटे चलाया तो एक हजार वैट आवर एनर्जी कंज्यूम हुआ, उसका ही मतलब है एक किलोवाट आवर। तो ola s1 और ampere Primus जब आप चार्ज करोगे तो आपके घर के एनर्जी मीटर में तीन यूनिट्स काउंट हो जाएंगे, मतलब तीन यूनिट ये इलेक्ट्रिक स्कूटर्स कंज्यूम करेगी। और अगर एक यूनिट की कॉस्ट मैं बहुत ज्यादा दस रुपए कंसिडर कर रहा हूं तो दोनों इलेक्ट्रिक स्कूटर चार्ज होने के लिए ज्यादा से ज्यादा तीस रुपए आपको लगेंगे। मैं दस रुपए बहुत बड़ा नंबर बोल रहा हूं, ऑन एन एवरेज तीन रुपए से सात रुपए इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिसिटी का कॉस्ट होता है। मैंने दस रुपया कंसिडर किया तो ola s1 आपको दस रुपए में इन्होंने आईडीसी रेंज या एआरएआई सर्टिफाइड रेंज जो है वो 141 डाला है। ट्रू रेंज आपको 120 तक मिल सकता है। और ampere Primus ने बोला है कि 120 किलोमीटर का इनका आईडीसी रेंज है, मतलब लगभग 100 किलोमीटर का ट्रू रेंज आपको इसमें मिल जाएगा। अभी अगर मैं बैटरी लाइफ की बात करूं तो आपको यह जानना बहुत इंपॉर्टेंट है कि Ampere Primus electric scooter जो है एज वो एलएफपी केमिस्ट्री यूज कर रहा है, अगर मैं 1500 साइकिल्स कंसिडर करूं उनके बैटरी के और मैं कंसिडर करूं कि हर साइकिल में वो 80 किलोमीटर जाता है, ओके, तो आप कैलकुलेशन कर सकते हो और आपको पता चल जाएगा ये कितना किलोमीटर जा सकता है। आपके सामने 1500 इंटू 80 अगर मैं करता हूं तो ये जाता है एक लाख बीस हजार। ओके, मतलब आपकी इलेक्ट्रिक स्कूटर एक लाख बीस हजार किलोमीटर चलेगी। अभी इनका रेंज इन्होंने 120 किलोमीटर बोला है, मैंने तो 80 किलोमीटर ही कंसिडर किया। लेट अस सपोज आपको 80 किलोमीटर भी नहीं मिलता है, लेट्स एज्यूम, इसको मैं फिर से जीरो से शुरुआत करता हूं। ओके, लेट्स सपोज कि आपको मिलता है 70 किलोमीटर का ही रेंज, 1500 साइकिल से आपको एक लाख पांच हजार किलोमीटर तक का रेंज मिल जाएगा, सॉरी किलोमीटर्स आपकी गाड़ी की, की बैटरी चलेगी। तो ये कैलकुलेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो पंद्रह पंद्रह सौ इंटू अस्सी करके आपको एक लाख पच्चीस हजार जो कुछ मिला था आप यहां पे लिख सकते हो, आप कैलकुलेशन कर सकते हो। बट अगर मैं ola s1 की बात करूं गाइज, ola s1 में एनएमसी केमिस्ट्री का बैटरी है, एनसी केमिस्ट्री का बैटरी, जिसमें आपको 800 से 1000 साइकिल, तो 1000 साइकिल में अगर वो 100 किलोमीटर चल रहा है तो आपको 1 लाख किलोमीटर ये चला जाएगा। दोनों जो electric vehicles है बहुत ही अच्छी है, बट थर्मल मैनेजमेंट के बारे में बात करूं तो LFP is better, thermal management LFP अच्छा करता है। अगर मैं बैटरी के साइकिल्स की बात करूं तो एलएफपी का लाइफ अच्छा होता है, इसलिए अगर आप बैटरी से चूज करना चाहते हो then Ampere Primus is better as compare to Ola S1। यह पहली बात मैं आपको बोलना चाहता हूं। If you are thinking of LFP battery electric scooter and you have two choices, Ola S1 and Ampere Primus, then Ampere Primus is better. Motor की बात करें तो ola बहुत ही जबरदस्त है। 8.5 किलोवाट पीक पावर वाला इसमें मोटर है।
नॉमिनल पावर जिसकी लगभग 6 किलोवाट तक चली जाती है। Ampere Primus जो है 4 किलोवाट पीक पावर वाला मोटर है, मतलब लगभग ज्यादा से ज्यादा ढाई से तीन किलोवाट इसका नॉमिनल पावर होगा। तो परफॉर्मेंस अगर आप चाहते हो तो आपको ola S1 बहुत अच्छा परफॉर्मेंस देगा एज कंपेयर टू Ampere का Primus electric scooter. अगर मैं लुक्स के बारे में बात करूं तो लुक्स में मुझे ज्यादा Ampere Primus अच्छा लगा, क्योंकि वो एक कन्वेंशनल electric scooter जैसा दिखता है। ola का लुक मुझे पर्सनली पसंद नहीं है। ऐसा हो सकता है आपको ola अच्छा लगे, किसी को एथर अच्छा लगे, बट इन दोनों में मुझे Ampere Primus अच्छा लगता है। तो रेंज में और मोटर में आपको दिखेगा कि ola S1 सीधा विनर है। टॉप स्पीड में भी ola S1 सीधा विनर है, एसेलरेशन में भी ola S1 सीधा विनर है, क्योंकि ये जो मोटर का पावर होता है it is torque into omega, और इसमें जो ओमेगा होता है वो two pi N by sixty होता है। ये एन जो है ये स्पीड है, ये टी जो है ये टॉर्क है, और इसके वजह से अगर मोटर पावर ज्यादा है तो ऑफकोर्स टॉर्क, स्पीड, एसेलरेशन ये कम मोटर वाले से ज्यादा ही होने वाला है। इसलिए आपको दिखेगा यहां पे टॉप स्पीड भी Ampere Primus का कम है, एसेलरेशन भी Ampere Primus का कम है as compare to Ola S1। बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं गाइस, अभी तक वीडियो देखा है तो प्लीज वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। इस चैनल पे आपको बहुत ही डिटेल्स वीडियो मिलते रहेंगे इलेक्ट्रिक स्कूटर्स के बारे में। बहुत ही जल्दी हम पचास हजार सब्सक्राइबर क्रॉस करने वाले हैं। सब हमारी मिलके एक फैमिली है और ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन आपकी तरफ पहुंचाना मेरा, अ, फर्ज है, इसलिए मैं पूरा कर रहा हूं। मैं कौन से भी electric scooter खुद से एंडोर्स नहीं कर रहा हूं या मैं बोल नहीं रहा आप यही लो वही लो। मैं सब इलेक्ट्रिक स्कूटर्स के प्रोज कॉन्स, क्या बुरा है क्या अच्छा है क्या अच्छा हो सकता है, ये इस चैनल पे आपको डिटेल बोलते रहता हूं। नेक्स्ट है ग्रेडेबिलिटी। क्या आपको पता था पावर का ये इक्वेशन? क्योंकि ये सब टेक्निकल बातें हैं, मैं आपको टॉपिक इजी करके बताने की कोशिश करता हूं, बट कभी-कभी ऐसी टर्म्स में आपको एक्सप्लेन करते रहता हूं। तो power is torque into omega, जिसमें omega is two pi N by sixty. Now when we talk about gradability, अभी कुछ लोगों ने कमेंट किया था, अरे भाई तो ग्रेडेबिलिटी ऐसे कैसे एक्सप्लेन करता है, जैसे कि ये आपका फ्लाईओवर है, ये जितना एंगल ज्यादा होगा, मतलब ये 15 डिग्रीज ग्रेडेबिलिटी ola S1 के है तो 15 डिग्रीज का एंगल चढ़ सकता है। ये मैं सिंपल करके बता रहा हूं। कुछ लोग बोलते हैं तू गलत डेफिनेशन बता रहा है। गाइज मैं अगर टेक्निकलिटीज में घुस जाऊं, अगर मैं इंजीनियरिंग में घुस जाऊं, तो हम मेरा जो कॉमन, अ, इंसान है जो मेरे वीडियोस देख रहा है वो नहीं समझ पाएगा, इसलिए मैं इजी लैंग्वेज में एक्सप्लेन करना चाहता हूं। तो ग्रेडेबिलिटी लगभग दोनों की सेम है, दोनों ऑलमोस्ट सेम टाइप का एलिवेशन चढ़ पाएंगे, क्लाइंबिंग कर पाएंगे। अगर आप ola S1 Pro की बात करें तो उसका भी ग्रेडेबिलिटी लगभग सेम है, but if you think of Ather, if you think of Bajaj Chetak, तो उसमें ग्रेडेबिलिटी 20 डिग्रीज तक का चला जाता है। तो इन दोनों में ग्रेडेबिलिटी से आप कंपेयर नहीं कर पाओगे क्योंकि ऑलमोस्ट सेम ग्रेडेबिलिटी इनका है।
जब हम कर्ब वेट की बात करते हैं गाइज यहां पे आपको दिख जाएगा कर्ब वेट 11 किलो से ज्यादा है ola S1 का, क्योंकि मोटर बहुत बड़ा है as compare to Ampere Primus. लगभग जो पिक पावर है वो डबल है, तो मोटर का साइज बड़ा हो गया होगा। एंड सेकेंड, जो इन्होंने शायद पैनल्स यूज किए हैं, ola ने जो पैनल्स यूज किए हैं उनके डिजाइन एस्थेटिक्स में वो ज़्यादा अच्छे हो गए, ड्यूरेबल हो गए, इसके वजह से ola का कर्ब वेट थोड़ा सा ज़्यादा है। बूट स्पेस की बात करें, ऑफकोर्स ola S1 36 लीटर का बूट स्पेस बहुत ही जबरदस्त है। Let me correct whether this is 36 और 34, I guess it is 36। और Ampere Primus में 22 लीटर्स का बूट स्पेस आपको मिल जाता है। अभी आप प्राइसिंग अगर देखो तो ऐसा बोला जा रहा है कि Ampere की Primus around 95,000 ex showroom price के साथ आएगी। मैंने कहां कहां पे देखा है वो बोल रहे हैं 1,05,000 तक आएगी एक्स शोरूम प्राइस, तो एग्जैक्ट प्राइसिंग पता नहीं है। ola S1 का 1 लाख रुपए एक्स शोरूम प्राइस है, बट अगर आप थोड़ा सा <coughs> ब्रॉड माइंड से देखो तो दोनों स्कूटर की प्राइसिंग का रेंज लगभग 1 लाख के करीब हो सकता है। तो मैं फिर से बोल देता हूं, बैटरी कैपेसिटी में दोनों सेम है, but Ampere Primus is better with battery of LFP chemistry and 3 kilowatt hour battery pack. Motor में ola S1, रेंज में ola S1, टॉप स्पीड में ola S1, एसेलरेशन में भी थोड़ा सा डिफरेंस है, ग्रेडेबिलिटी में भी थोड़ा सा डिफरेंस है। कर्ब वेट ola S1 का ज्यादा है, मतलब थोड़ा सा आपको लगेगा कि शायद आ, <clears throat> जो स्टेडीनेस है वो ola S1 में ज्यादा मिल जाए। आपको बूट स्पेस ola S1 में ज्यादा है और प्राइसिंग अगेन दोनों की बहुत ही सेम है। अभी मैं आपको इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे लेके जाने वाला हूं और आपको क्या-क्या कलर्स इसमें मिलते हैं, क्या-क्या एड ऑन फीचर्स इसमें मिलता है वो मैं आपको दिखाने वाला हूं। अभी तक वीडियो देखा है तो प्लीज वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मैं इंस्टाग्राम पे भी अवेलेबल हूं, pvj अंडरस्कोर तस्वीर वाला, ये मेरा हैंडल है। प्लीज अभी अभी जाके इसको फॉलो कर दो, क्योंकि आपको कुछ सजेशंस है, क्वेरीज है, वहां पे आप मुझे डीएम कर सकते हो, मैसेज कर सकते हो, मैं आपको सीधा जवाब दे दूंगा आपके सवालों का। pvj अंडरस्कोर तस्वीर वाला अभी जाके फॉलो कर देना। ओके, अभी मैं आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे लेके जा रहा हूं। यह है पहला हमारे सामने ब्रोशर, <coughs> इसका लिंक मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। ये Ampere Primus का ब्रोशर मुझे मिला है, उनके ऑफिशियल वेबसाइट पे नहीं मिला, I don't know, मैंने थोड़ा सर्च करके आपको दिखा रहा हूं। ड्यूरेबिलिटी में इनका बोल रहा है कि लिथियम फेरोफॉस्फेट हम यूज कर रहे हैं तो बहुत अच्छा ड्यूरेबिलिटी मिलेगा। बीएमएस जो है वो I S one fifty six के अनुसार बना है तो बहुत अच्छा कैपेसिटी देगा। मोटर परफॉर्मेंस यहाँ पे देखो 3.8 kilowatt mid power mid driven mid mount motor है, 75 के एम पी एच का टॉप स्पीड यहाँ पे दिखा है। कलर एकदम फाड़ू है गाइस, चार मोड मिल जाते हैं, इको, सिटी, पावर और रिवर्स मोड। और दिखने में तो मक्खन ही, मतलब बहुत ही जबरदस्त इलेक्ट्रिक स्कूटर है। बात करें स्पेसिफिकेशंस की तो ऑलरेडी मैंने आपके साथ एक्सप्लेन किए हैं। इस पीडीएफ में कुछ रेंज पैरामीटर्स, जो पावर मोड में 107 किलोमीटर का रेंज ये बोल रहे हैं, पाँच से कम सेकंड में आपको ये एक्सेलरेशन जीरो टू फोर्टी का दे देगा, ऐसा इनका कहना है। और बैटरी यहाँ पे एल एफ पी मेंशन किया है, 48 वोल्ट का बैटरी है। अगर आप 30 ampere के सॉकेट पे चार्ज करते हो तो दो घंटे में चार्ज हो जाएगा। अगर पचास, फिफ्टीन Ampere पे कर रहे हो तो चार घंटे लग जाएंगे। 150 किलोग्राम तक का लोड कैरिंग कैपेसिटी है। कर्व वेट 110 किलोग्राम का है। 12 इंच का व्हील साइज है। एलॉय व्हील आपको मिल जाएंगे, ट्यूबलेस टायर्स मिल जाएंगे। और यहाँ पे एक ही ड्रॉबैक है, इसमें ड्रम ब्रेक्स है। जो ola है S1 उसमें आपको डिस्क ब्रेक मिल जाता है। बाकी लुक्स में तो मैं ampere को ज़्यादा अच्छा कंसिडर करता हूँ। इसमें चार कलर आपको मिल जाता है, royal Bengal orange, Havelock blue, buck black and Himalayan white. तो कलर्स भी बहुत अच्छे खासे अवेलेबल है और फाइनेंस भी अवेलेबल है आपको। जना स्मॉल फाइनेंस बैंक है, टाटा कैपिटल है, आईडीएफसी है, बैंक बाजार है, एचडीबी फाइनेंशियल सर्विसेज है, एचडीएफसी बैंक है। बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे आपको दिख जाएगी। जब मैं ola इलेक्ट्रिक के बारे में बात करता हूँ गाइज, यहाँ पे तो इन्होंने ऑलरेडी बाजी मार दी है। इंडियन इलेक्ट्रिक व्हीकल इंडस्ट्री में सबसे बड़ा तबाही करने वाला इलेक्ट्रिक स्कूटर यही है। और यहाँ पे इनके अपडेटेड प्राइस दिख रहे हैं एक लाख चार हज़ार नाइन नाइन नाइन, मतलब एक लाख पाँच हज़ार है। ई एम आई आप ट्वेंटी फाइव हंड्रेड से चालू कर सकते हो। नाइन्टी फाइव के एम पी एच का टॉप स्पीड थ्री पॉइंट एट सेकंड में जीरो टू फोर्टी करेगा। आईडीसी रेंज इनका वन फोर्टी वन है, ए आर ए आई सर्टिफाइड। और ola का ट्रू रेंज उनका बोलना है वन ट्वेंटी एट किलोमीटर मिल जाता है। कलर के ऑप्शन यहाँ पे इनके ग्यारह कलर के ऑप्शन है। ये है गेरुआ कलर बोलते हैं इसको, बहुत ही मक्खन दिखता है। और दूसरा मैं आपको दिखाना चाहता हूं कुछ कलर्स, पोर्सेलिन व्हाइट, ये तो सबको पता है। ये न्यू मिंट, ये भी एक मस्त दिखने वाला कलर है। जब हम रेड कलर की बात करते हैं तो ये भी एक मस्त दिखता है। ब्लैक कलर है, जेट ब्लैक, येलो कलर है, लिक्विड सिल्वर है, ये एक अच्छा वाला कलर है। मिनिमल, मिनियल पिंक, प्रोनाउंसिएशन गलत हो रहा है तो सॉरी, मैं मराठी मीडियम का हूं, मैं महाराष्ट्र से है, नासिक। ओके, सो आप अगर देखोगे तो मिडनाइट ब्लू भी मिल जाता है और बहुत सारे कलर्स इसमें आपको मिल जाता है। यहाँ पे आप कंसिडर कर सकते हो ola S1 लेना है, S1 प्रो लेना है और S1 एयर लेना है। ओके, तो आप डिलीवरी लोकेशन यहाँ पे जानना है, फुल स्पेसिफिकेशन शीट आप देख सकते हो। ola S1 के बारे में आपको तीनों का कंपैरिजन यहाँ पे साइड बाय साइड मिल जाएगा। तो ये मैंने कोशिश की है डिटेल कंपैरिजन करने की, जो कंपैरिजन हमें करने को बोला था किसने, शेयर मास्टर ने और चंद्रकांत साहू साहब ने। बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था, मैं सबका स्क्रीनशॉट नहीं डाल पाया, उसके लिए सॉरी, बट आई होप आपको आइडिया हो गया है कि आपको कौन सा इलेक्ट्रिक स्कूटर लेना है। Performance wise Ola S1 is better as compared to Ampere Primus. That is what I feel because the motor capacity is higher. But if you see the battery capacity and the durability, then from battery perspective, I think Ampere Primus will be ahead of Ola S1 because it is using LFP battery. So thank you so much guys for watching this video till the end. अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकॉन भी दबा देना, मुझे आप इंस्टाग्राम पे फॉलो कर देना, pvj अंडरस्कोर तस्वीर वाला मेरा हैंडल है। मिलेंगे गाइस हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।